हेलो जी, क्या हाल चाल है? So welcome back to my channel. तो आज मैं आपको thebestofyouinmymind का पार्ट 19 और 20 एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस ड्रामा के बाकी एपिसोड्स भी देख लीजिए। तो चलिए चलते हैं अपने एक्सप्लेनेशन की ओर। Episode 19 की स्टार्ट में लिंशी को कॉल आती है शू फैंग की, जो उसको मिलने बुलाता है और लिंशी बहुत खुश हो जाती है। आफ्टर ऑल इतने दिनों बाद वो शू फैंग से मिलने वाली है। वहीं शू फैंग को देखते हैं जो थोड़ा उदास होता है क्योंकि वो लिंशी को बताने वाला है कि वो अपनी ट्रेनिंग के लिए अब्रॉड जाने वाला है और उसे पता है कि लिंशी ये न्यूज़ सुनकर सैड रिएक्ट करेगी क्योंकि लिंशी का सबसे बड़ा डर है उसके किसी अपने का उससे दूर जाना। और होता भी कुछ ऐसा है, जब वो लिंशी को बताता है अपने अब्रॉड जाने वाली बात तो लिंशी बोलती है कि उसे पता है कि शू फैंग ग्रेजुएशन के बाद उसको छोड़ देगा और उसे अवॉइड करने के लिए ही वो अब्रॉड जा रहा है। हालांकि शू फैंग उसको समझाने की कोशिश करता है कि ये उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी है, बट लिंशी कहाँ उसकी बात सुनती है, वो तो उल्टा उससे ब्रेकअप करने का बोलकर वहाँ से चली जाती है। यहाँ मुझे ये समझ नहीं आता कि शू फैंग उसको सच क्यों नहीं बताता और लिंशी उसकी पूरी बात क्यों नहीं सुनती। बाद में शू फैंग कोच को बताता है कि वो अब्रॉड नहीं जा सकता, तो कोच समझ जाते हैं कि ये सब कुछ वो लिंशी के चलते कर रहा है और इसीलिए उसको समझाने की कोशिश करते हैं। बट शू फैंग बोलता है कि जब से लिंशी की मॉम उसको छोड़ कर गई हैं, लिंशी कभी भी अपने किसी को अपने से दूर नहीं जाने देती है क्योंकि उसे लगता है कि वो इंसान अगर एक बार उसके पास से चला गया तो दोबारा उसके पास नहीं आएगा और अगर आज वो लिंशी को छोड़ कर जाता है तो उसका ब्रेकअप तय है। बट कोच उसको समझाने की कोशिश करते हैं कि वो अपने सामने आई इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी को ना हाथ से जाने दे और अफसोस करते हैं कि काश उन्होंने दोनों को डेट के लिए अलाउ नहीं किया होता। नेक्स्ट डे लिंशी आती है हॉस्पिटल में अपने भाई से मिलने, जो वहाँ पे ली यांग का ख्याल रख रहा है और लिंशी उसको सारी बात बताती है। तो उसका भाई बोलता है कि लिंशी अभी सेल्फिश बन रही है, वो शू फैंग को अपना फ्यूचर बनाने से कैसे रोक सकती है, और बोलता है कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो आप सिर्फ रिसीविंग एंड पे नहीं हो सकते हैं बल्कि आपको गिविंग एंड पे भी होना होगा। बट लिंशी उसकी भी बात नहीं सुनती है और बोलती है कि शू फैंग को वो कभी भी कहीं भी नहीं जाने देगी और वो हमेशा उसका ख्याल रखेगी और वहाँ से चली जाती है। मतलब उसकी मॉम के जाने के कारण उसके दिमाग में इतना भर चुका है कि अगर एक इंसान उसको छोड़ के जाता है तो वो वापस उसकी ज़िंदगी में कभी नहीं आएगा। लेकिन वापस जाते टाइम पूरे रास्ते ये सोचते हुए जाती है कि जो उसके भाई ने बोला वो भी सही है, वो सेल्फिश नहीं बन सकती। और तभी उसके पास आती है नीयू, जो उसको लेकर आती है ग्राउंड पे जहाँ पे शू फैंग प्रैक्टिस कर रहा है और बेचारा रो रो कर प्रैक्टिस कर रहा होता है। उसकी सिचुएशन एक बार समझने की कोशिश करो, उसे आर्चरी पसंद है बट अभी वो एक प्रॉब्लम फेस कर रहा है जिसको कहते हैं टारगेट पैनिक, जिसमें आप अपने टारगेट को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं। और जब अभी उसे एक होप भी मिली है तो वो लिंशी के चलते कुछ भी नहीं कर पा रहा।
तो कोच लिनशी को शू फैंग के हिट्स नोटिस करने को बोलते हैं और वो नोटिस करती है कि शू फैंग का एक भी हिट सही नहीं है और कोच उसको बताते हैं शू फैंग की प्रॉब्लम के बारे में और कहते हैं कि शू फैंग ने किसी को भी इसके बारे में नहीं बताया था, उन्हें भी नहीं, और चुपचाप अपने टीममेट्स की नज़रों में धोखेबाज बन गया। शायद अपनी प्राइड की वजह से उसने किसी के सामने अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाई। और कहते हैं कि जब उन्होंने उसे ट्रीटमेंट के लिए अब्रॉड जाने को कहा तो लिनशी की वजह से उसने मना कर दिया क्योंकि वो लिनशी को हर्ट नहीं करना चाहता। तो लिनशी वहाँ से चली जाती है और बाद में नी उसे बोलती है कि वो इतनी सेल्फिश कैसे हो सकती है, उसने एक बार भी शू फैंग के बारे में नहीं सोचा। जिस टाइम पे शू फैंग को सबसे ज़्यादा उसकी ज़रूरत थी उस टाइम पे वो उस पर शक करने लग गई। इसीलिए नेक्स्ट डे लिनशी आती है शू फैंग के पास और उसे बोलती है उसके साथ कहीं खाने चलने को, बट शू फैंग बोलता है कि उसने तो उससे ब्रेकअप कर लिया था ना। तो लिनशी बोलती है कि अच्छा उसने ये भी बोला था, बट अब उसको याद नहीं है, तो वो चुपचाप से उसके साथ खाने को चले और लेकर आती है उस रेस्टोरेंट में जहाँ पे जियांग पार्ट टाइम जॉब करता है, जिसके बारे में शू फैंग को कुछ भी नहीं पता होता। और लिनशी उसे बताती है कि जियांग ने टीम भी छोड़ दी है और कब क्यों कैसे वाला सवाल वो जियांग से ही करे। फिर जियांग उनके ऑर्डर्स लेकर आता है और अचानक से लिनशी को याद आती है उसकी मॉर्निंग क्लास की, तो वो वहाँ से चली जाती है। वो ऐसा इसलिए करती है ताकि शू फैंग और जियांग आपस में अच्छे से बात कर सके। हालांकि जियांग शू फैंग से बात नहीं करना चाहता है, बट चूंकि लिनशी ने उसे रिक्वेस्ट की थी इसीलिए वो रेडी हो जाता है और हमें पता चलता है कि लिनशी ने उसे शू फैंग के बारे में सब कुछ बता दिया है। नेक्स्ट सीन में हम दोनों को बियर पीते हुए बातें करते देखते हैं। यही बातें वो लोग पिछले रेस्टोरेंट में भी तो कर सकते थे ना, खामखा सीन चेंज कर दिया। तो शू फैंग जियांग से पूछता है कि उसने टीम क्यों छोड़ी और अब वो एक रेस्टोरेंट में काम क्यों कर रहा है। तो जियांग बताता है कि न्यू ईयर वाले दिन उसके डैड की तबीयत ख़राब हो गई थी, जिसके बाद उनके दोस्त ने भी उनको धोखा दिया और सारे पैसे चुरा कर भाग गया और अब सारी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके ऊपर आ गई और इसीलिए उसने आर्चरी पे गिव अप कर दिया क्योंकि वो आर्चरी में अपने आप को सपोर्ट नहीं कर पाता, उसे फैमिली के कर्जे चुकाने थे और जितनी आर्चरी वो अभी कर पाता है उससे ज़्यादा वो कर भी नहीं पाता क्योंकि ये उसकी लिमिट है। बट फिर भी उसने सोचा कि नेशनल चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट करके उसे जीत कर वो ग्रेजुएट होगा, बट उसे क्या पता था कि तब तक शू फैंग की ही हालत ख़राब हो जाएगी जो उसका हुक्म का इक्का है और उसका सपना सपना ही रह जाएगा। और फिर पूछता है कि उस दिन ग्राउंड पे डिंगी ने उसे क्या बात की थी और एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब डिंगी शू फैंग से बात करने आया था तो वो बताता है कि शू फैंग बिल्कुल उसके जैसा है, उससे भी लोग उम्मीदें रखते हैं, चाहे वो पेरेंट्स हो, कोच हो या गर्लफ्रेंड हो, और उनको सभी के उम्मीदों पर खरा उतरना पड़ता है। बट उसके बावजूद वो आज हार गया और शू फैंग ये बिल्कुल भी ना सोचे कि हर मैच की तरह ये एक और मैच था जो हारे या जीते क्या ही फ़र्क पड़ता है, क्योंकि इस कॉम्पिटिशन में वो लोग दोबारा पार्टिसिपेट नहीं कर सकते क्योंकि इसके बाद वो लोग ग्रेजुएट हो जाएंगे। तो इसीलिए आगे से शू फैंग जो भी फैसले ले वो सोच समझ के ले और अच्छे से खेले और वहाँ से चला जाता है। यानी कि डिंगी तो बस उसे मोटिवेट कर रहा था और जियांग ने शू फैंग को गद्दार और जाने क्या क्या बना दिया। तो अभी जियांग उसे बोलता है कि उसे शू फैंग से बहुत उम्मीदें हैं, इसीलिए वो आर्चरी को कंटिन्यू करे और वो ज़रूर अच्छा करेगा। फिर दोनों आते हैं ग्राउंड पे और अजीब वो गरीब हरकत कर रहे होते हैं।
फिर दोनों वहीं ग्राउंड पे लेट जाते हैं और जियांग बोलता है कि आर्चरी उसे पसंद है, बट अब वो उसमें कुछ भी नहीं कर सकता। हालांकि उसका सपना था कि वो कभी चैंपियन बने या ना बने, टॉप रैंकिंग में जाए या ना जाए, बट आर्चरी के हर कंपटीशन में वो पार्टिसिपेट करे और ये उसके लिए सबसे बड़ी जीत होती, बट ये उसका सपना सपना ही रह गया। लेकिन उसे यकीन है कि जो सपना मैं ना पूरा कर सका, हमारा बेटा यानी शू फैंग ज़रूर पूरा करेगा। और शू फैंग समझ जाता है कि जियांग चाहे कितना भी बोल ले कि अब वो आर्चरी नहीं कर सकता है, वो अपने लिमिट पे पहुंच चुका है, बट ये सब झूठ है। सच तो ये है कि वो आज भी आर्चरी को मिस करता है, बट अभी वो मजबूर है, तो इसीलिए उसके पास जो भी अपॉर्चुनिटी है वो उसको छोड़नी नहीं चाहिए, नहीं तो वो लाइफ टाइम रिग्रेट करता रह जाएगा। और इस टाइम पे उसको इमोशनल कम और रैशनल होकर ज़्यादा सोचना चाहिए। और तभी वहाँ पे आती है नीयू और शू फैंग वहाँ से चला जाता है और नीयू जियांग को हक कर लेती है क्योंकि उसे पता है कि जियांग आर्चरी को लाइक करता है, बट अब वो अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी में दबा हुआ है। फिर शू फैंग आता है लिनशी के पास और बोलता है कि उसे उसे कुछ बात करनी है। इस एपिसोड में कितनी बातें करोगे यार, मैं आपको बता रही हूँ दोनों बात भी नहीं करते, बस रोड किनारे एक दूसरे को हक करके बारिश में भींग रहे होते हैं। और बहुत देर बाद लिनशी बोलती है कि शू फैंग अब्रॉड जाए, खुद को ट्रेन करे और तब तक यहाँ पे वो उसका वेट करेगी। और शू फैंग उसको हक कर लेता है क्योंकि लिनशी के लिए भी ये डिसीजन लेना बहुत ही मुश्किल था। Next day Shu Feng coach को बताता है कि वो अब्रॉड जाने के लिए रेडी है, तो कोच उसके इस फैसले पे खुश होते हैं। और नेक्स्ट सीन में शू फैंग होता है अपने होम टाउन, अपने घर पे, और उसकी मॉम उसका सामान पैक कर रही होती हैं और बोलती हैं कि उसने घी के लड्डू पैक कर दिए हैं, वो सब कुछ अपने दोस्तों को ही ना खिला दे, खुद भी खाए और अपना ख्याल रखे, मतलब ओवरऑल उसे अपना ख्याल रखने को बोलती हैं। और वहीं लिनशी होती है अपने डैड के घर पे और यहाँ पे उसे मिलता है लेटर का एक बॉक्स जिसमें उसके पेरेंट्स के लेटर होते हैं जो वो आपस में लिखते थे जब वो लोग अलग हुए थे और लिनशी और उसका भाई छोटे थे। और यहाँ लिनशी के डैड के लेटर से पता चलता है कि उन्होंने दोनों बच्चों को कितने प्रॉब्लम्स में बड़ा किया है, स्पेशली लिनशी को, क्योंकि वो एक लड़की है और जैसे जैसे वो बड़ी हो रही थी उसे उसकी मॉम की ज़रूरत ज़्यादा थी, क्योंकि लाइफ के कुछ स्टेजेस पे उसकी मॉम जितनी हेल्प एंड सपोर्ट उसकी कर सकती थी उतना उसके डैड नहीं कर सकते थे। वहीं लिनशी की मॉम के लेटर से पता चलता है कि वो एक सर्जन बनना चाहती थी, बट लिनशी के डैड होम टाउन नहीं छोड़ना चाहते थे और उनको वहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही थी, इसीलिए वो रॉन्ग आ गई। अगर लिनशी के डैड ने होम टाउन छोड़ दिया होता तो शायद अभी वो लोग एक साथ होते, बट लिनशी की मॉम ने भी कभी होम टाउन में अपॉर्चुनिटी ढूंढने की कोशिश नहीं की और अपने बच्चों से अब उम्मीद करती हैं कि जब वो बड़े होंगे तो उनको समझेंगे। और लिनशी भी सर हाँ में हिलाती है, क्या हाँ हाँ, I still can't justify your mother. उन्होंने अपने फ्यूचर के लिए जो किया उसके लिए नहीं, आप अपने फ्यूचर के लिए कुछ भी कर सकते हैं, बट अब आपसे आपके बच्चे जुड़े हुए थे तो एटलीस्ट उनको नज़र में रखते हुए उनको डिसीजन लेना चाहिए था। बट तभी लिनशी के डैड वहाँ आ जाते हैं और बोलते हैं कि वो लिनशी को ये सब लेटर पढ़ने के लिए देते, बट सही टाइम पे, एक तो इनकी टाइमिंग, और बोलते हैं कि उनको पता है कि लिनशी उन्हें हेट करती है झूठ बोलने के लिए, बट वो उनका यकीन करे, उनके पास और कोई रास्ता नहीं था। तो लिनशी उनको हग कर लेती है और बोलती है कि वो उनसे नफ़रत नहीं करती है और सॉरी बोलती है अपने मिसबिहेवियर्स के लिए। और उसके डैड उससे पूछते हैं शू फैंग के बारे में कि क्या वो अब्रॉड जा रहा है, और कहते हैं कि शू फैंग एक अच्छा लड़का है, बट इतना भी अच्छा लड़का नहीं है कि उनकी बेटी को डिज़र्व करे।
Like every other dad's dialogue. और इसी के साथ ये एपिसोड भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। Episode 20 के स्टार्ट में लिंशी एंड शूफैंग वापस जा रहे होते हैं और लिंशी अपने डैड को बताती है कि वो ग्रेजुएशन के बाद रॉन्ग में ही रहेगी, वहाँ पे जॉब करेगी और डैड उसकी चिंता बिल्कुल भी ना करे, वो अपना ख्याल रख सकती है और उसके डैड भी एग्री करते हैं। यहाँ पे थोड़ा इमोशनल सीन था क्योंकि आज तक लिंशी अपने डैड पे सिर्फ गुस्सा करती थी, जबकि उसके डैड उसे एंड उसके भाई को बहुत प्यार करते थे और उनके प्यार और ख्याल की वजह से ही आज तक वो यहाँ पे पहुँच पाई है और कभी भी उसके डैड ने उनको नहीं छोड़ा था। और आज अपनी मॉम की तरह ही लिंशी भी अपना फ्यूचर बनाने के लिए लाइफ में आगे निकल रही है। फिर आता है शू फैंग का ग्रेजुएशन डे और सब एक साथ फ़ोटो लेते हैं, खूब मस्ती करते हैं। और इधर लिनशी का भाई ली यांग के लिए हॉस्पिटल में ही लेकर आता है ग्रेजुएशन रोब और फिर सभी के साथ वीडियो कॉल करते हैं, बातें करते हैं, एक दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। और फिर ली यांग को डॉक्टर बताते हैं कि जल्दी ही उसके प्लास्टर्स हटने वाले हैं और वो चल पाएगी और ली यांग खुश हो जाती है, जिसके बाद दोनों मिलकर प्लानिंग्स बनाते हैं कि जब ली यांग चलने लगेगी तो सब ट्रिप पे कहाँ कहाँ जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ रेस्टोरेंट पे देखते हैं शू फैंग, लिनशी, जियांग, नियू को डबल डेट, हाँ डबल डेट कह सकते हैं। और यहाँ जियांग फिर से शू फैंग को आर्चरी में अच्छा करने और अब्रॉड से परफेक्टली ट्रेन होकर आने बोलता है। और लिनशी शू फैंग को उसका ग्रेजुएशन गिफ्ट देती है जो होता है एक लॉकेट, बट जियांग बोलता है कि ये लॉकेट कम और डॉग टैग ज़्यादा लग रहा है। तो लिनशी बोलती है सही पकड़े हैं एंड शू फैंग वाज लाइक क्या, बट लिनशी बोलती है कि उसके फैंग फैंग को यानी शू फैंग को ये प्रेजेंट अच्छा लगा। और फिर वहाँ पे आते हैं कोच और बाकी टीम मेंबर्स और कोच सभी को ग्रेजुएट होने पर कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं और सभी टीम मेंबर्स शू फैंग को सॉरी बोलते हैं उसे गलत समझने के लिए और फिर शू फैंग को ऑल the best बोलते हैं अपना फ्यूचर में अच्छा करने के लिए। बाद में देखते हैं लिनशी एंड शू फैंग को वापस जाते हुए और शू फैंग लिनशी को एक डायरी देता है और बोलता है कि उसे पता है कि वो उसके साथ अपने फ्यूचर प्लान्स लिखती रहती है और उसे ये भी पता है कि उसने अपना फर्स्ट किस तीन साल बाद सोचा था, तो अब से लिनशी अपनी सारी विशेष इस डायरी में लिखे और वो उनको ज़रूर पूरा करेगा। तो लिनशी उससे पूछती है कि आखिर शू फैंग को उससे प्यार कब से हुआ, तो शू फैंग बताता है कि वो एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता बट उसने जब से उसको देखा है वो उसको लाइक करता है और इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि वो उसको लाइक कब से करता है, इंपॉर्टेंट ये है कि वो दोनों एक साथ हैं। फिर फाइनली आता है वो दिन जब शू फैंग को अब्रॉड जाना था और लिन she Shu Fang को बोलती है कि वो वहाँ पे मन लगाकर अपनी ट्रेनिंग करे और तब तक यहाँ पे वो खुद के लिए इंटर्नशिप ढूंढेगी और उसका वेट करेगी। और शू फैंग उसको बोलता है कि अगर उसे कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो वो जियांग से ले सकती है और वो उसको प्रॉमिस करे कि उसके जाने के बाद वो किसी और को डेट नहीं करेगी। हाँ, कपल्स। वहीं देखते हैं जियांग एंड बाकी टीम मेंबर्स को ग्राउंड पे जो अपने कॉलेज जर्नी को याद करते हैं, उनका फर्स्ट टाइम मिलना, एक दूसरे से लड़ना, एक दूसरे के लिए स्टैंड लेना और एक टीम बनना और फिर फाइनली टीम के तौर पर उनकी फर्स्ट विक्ट्री। और अब वो लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं और अब सब अपनी लाइफ में बिजी होने वाले थे, सभी के पास अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी।
और दिस क्यूट पपी, इसका ड्रामा से कोई लेना देना नहीं है बट मैंने ऐसे ही जोड़ दिया। वहीं लिंशी शू फैंग को सी ऑफ करके वापस आती है अपने रूम पे और यहाँ नीयू उसे एक लिस्ट देती है जो उसने शॉर्ट लिस्ट की थी लिंशी के लिए, जहाँ पे वो इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकती है और लिंशी उसको थैंक यू बोलती है। तो नीयू बोलती है कि शू फैंग ने जियांग को उसका ख्याल रखने को बोला है तो इसलिए उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है उसको ख्याल रखने के लिए। इधर शू फैंग पहुंच चुका होता है अब्रॉड और यहाँ पे वो लिंशी को मिस करता है। वहीं लिंशी भी लगी होती है खुद के लिए इंटर्नशिप ढूंढने में, बट उसका लक कहीं भी काम नहीं करता। फिर हम देखते हैं जियांग और नीयू को एक पार्क में और नीयू बताती है कि उसे इंटर्नशिप के लिए एक जगह से ऑफर मिली है। तो जियांग उसके लिए खुश होता है और तभी उसे एक कॉल आती है जो होती है क्रेडिटर की, जो उसे पैसे मांगता है। बट नीयू उसे कॉल ले लेती है और उस पर चिल्लाकर बोलती है कि जियांग उसके पैसे वापस कर देगा, तो बार बार फ़ोन करके उसे तंग ना करे। बट जियांग बोलता है कि नीयू गुस्सा ना करे क्योंकि ये सच है कि वो पैसे नहीं दे पा रहा है और बेचारा परेशान होता है। बट नीयू उसे हिम्मत देती है और बोलती है कि वो चिंता ना करे, वो लोग पैसे कमा सकते हैं और क्रेडिटर्स के पैसे वापस कर सकते हैं, तो जियांग हिम्मत ना हारे। इधर शू फैंग मिलता है अपने नए कोच से जिनका नाम है जियांग। तो कन्फ्यूजन अवॉइड करने के लिए मैं इनको कोच जियांग बुलाऊंगी, जो शू फैंग को बोलते हैं कि अगर वो खुद को रिकवर करना चाहता है तो वो बो एरो पे बाद में और पहले अपने बॉडी और माइंड पे काम करे, और बोलते हैं कि उसे सब कुछ शुरू से स्टार्ट करना होगा। जिसके बाद तो भाई साहब उसको जो भगाते हैं, मतलब बेटा तू पहले धावक बन जा, निशानची बाद में बनियो। अरे सर बस करो, कितना दौड़ाओगे, जान ले लोगे क्या। फिर जब शू फैंग रूम पे आता है तो कॉल करता है लिंशी को और पूछता है कि वो इतनी लेट तक बाहर क्या कर रही है। तो लिंशी बताती है कि वो इंटर्नशिप के लिए इंटरव्यूज़ देने आई थी बट कहीं भी बात नहीं बनी। तो शू फैंग पूछता है कि लिंशी के मार्क्स तो अच्छे हैं, फिर उसे इंटर्नशिप क्यों नहीं मिली। तो लिंशी बताती है कि अभी वो लोग इंटर्न्स नहीं ले रहे हैं और फिर उससे उसकी ट्रेनिंग के बारे में पूछती है। तो शू फैंग बताता है कि अभी उसके कोच उसे सिर्फ फिजिकल ट्रेनिंग दे रहे हैं क्योंकि उनका कहना है कि अगर हम फिजिकली और मेंटली खुद को फिट रखते हैं तो हम खुद को ट्रेन करके इतना परफेक्ट बना सकते हैं कि बिना देखे भी अपने टारगेट को हिट कर सकते हैं, क्योंकि आर्चरी का विजन से कुछ लेना देना नहीं है, ये फीलिंग से आती है जो गेन होती है सालों की एक्सपीरियंस से, और टारगेट पैनिक बस एक आंखों का धोखा है। तो लिंशी पूछती है कि तो क्या इसका मतलब है कि शू फैंग पृथ्वीराज चौहान की तरह अपनी आंखों पे पट्टी बांधकर निशाना लगा सकता है? हद है ये लड़की। तो शू फैंग बोलता है कि मे बी, और कोच का ये कहना है कि बड़े से बड़े आर्चर्स ने भी टारगेट पैनिक जैसी प्रॉब्लम को ओवरकम किया है अपनी बॉडी और माइंड को ट्रेन करके, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है और वो भी वहाँ पे इसीलिए है। बट लिनशी तो उसके पीछे ही पड़ जाती है आंखों पे पट्टी बांधकर टारगेट हिट करने के लिए। मतलब हद है यार, अभी बोला ना उसने कि सालों के एक्सपीरियंस से गेन होता है ये चीज़, लेकिन नहीं, मैडम को तो अभी ही चाहिए। तो शू फैंग बोलता है कि हाँ हाँ बिल्कुल, वो बिल्कुल ट्राई करेगा, बट अभी के लिए वो थक चुका है और जा रहा है आराम करने, और लिनशी भी जाकर आराम करे और उसको बाय बोलकर कॉल कट कर देता है। और इसी के साथ ये एपिसोड भी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो Episode 19 और 20 की एक्सप्लेनेशन यहीं पे होती है ख़त्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और मुझे इनकरेज करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। सायोनारा।